हेलो दोस्तों, welcome to study universe, Madhya Pradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज है 20 जून 2019 और यह हमारी 180वीं क्लास है। 12 इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों अगर आपको एमपी जीके और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। Madhya Pradesh में हाल ही में सजल अभियान की शुरुआत कहाँ हुई है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है सागर जिले में। हाल ही में Madhya Pradesh के सागर जिले में सजल अभियान की शुरुआत हुई है। दोस्तों इसमें पौधारोपण कराया जाएगा। यहाँ की कलेक्टर प्रीति मैथिल ने हाल ही में मानसून की शुरुआत के दौरान जिले में पांच लाख पौधे रोपने का लक्ष्य रखा है। दोस्तों वन विभाग से पंद्रह रुपए देकर एक पौधा भी खरीदा जा सकता है जिसे आप कहीं भी लगा सकते हैं। यह सुविधा भी इस सजल अभियान के दौरान दी जाएगी। तो आपको याद रखना है सजल अभियान में पौधारोपण किया जाएगा। दोस्तों अब बात आई है सागर की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट सागर जिले के बारे में बता दें। ऊधन सिंह द्वारा 1660 में सागर जिले को स्थापित किया गया था। Madhya Pradesh की प्रथम विश्वविद्यालय जिसे हम डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय के नाम से जानते हैं, यह सागर जिले में ही स्थित है। Madhya Pradesh का दूसरा पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज भी सागर जिले में ही बनाया गया है। फॉरेंसिक साइंस लैब की स्थापना भी सागर में ही की गई थी। दोस्तों आपचंद की गुफाएं भी यहीं पर मौजूद हैं और गढ़पहरा जिसे प्राचीन सागर के नाम से जानते थे, यह दांगी साम्राज्य की राजधानी था। पद्माकर समारोह भी सागर में ही मनाया जाता है और दोस्तों स्टेनलेस स्टील कॉम्प्लेक्स भी यहीं पर स्थित है। नौरादेही वन्य जीव अभ्यारण्य जो Madhya Pradesh में सबसे बड़ा अभ्यारण्य है, यह सागर जिले में ही स्थित है। तो दोस्तों इतना आपको सागर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य में गर्मी के कारण धारा 144 लगाई गई है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है बिहार। हाल ही में बिहार में गर्मी के कारण धारा 144 लगाई गई है। दोस्तों बिहार एक और महामारी से गुजर रहा है, वह है चमक बुखार। दोस्तों चमक बुखार से बिहार में करीब 140 बच्चों की मौत हो गई है। तो आपको ये दोनों क्वेश्चन जरूर याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में India international mega trade fair का उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों कलकत्ता। हाल ही में कलकत्ता में India international mega trade fair का उद्घाटन किया गया है। दोस्तों आपको बता दें 15 जून को इसका उद्घाटन किया गया है और इस इवेंट का समापन 23 जून को हो जाएगा। दोस्तों अब ये ट्रेड फेयर क्यों किया गया है आपको इसके बारे में बता दें। इस इवेंट का उद्देश्य क्षेत्र में व्यापार को बढ़ावा देना है, सो इसके साथ ही ज्वाइंट वेंचर और निवेश को भी बढ़ावा देना है। दोस्तों आपको बता दें India international mega trade fair के बारे में तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में की गई थी और स्थापना के बाद यह देश में व्यापक समुदाय के लिए एक इवेंट के रूप में बनाया गया है। तो आपको ये याद रखना है, यह कलकत्ता में हाल ही में शुरू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कब विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम दिवस मनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों 17 जून। हाल ही में 17 जून को यह दिवस मनाया गया है। दोस्तों आपको बता दें संयुक्त राष्ट्र द्वारा 30 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे में इस दिवस की घोषणा की गई थी। दोस्तों इस दिवस का जो मुख्य उद्देश्य है उसके बारे में आपको बता दें तो इसका मुख्य उद्देश्य लोगों को मरुस्थलीकरण और सूखे के बारे में जागरूकता फैलाना है। दोस्तों आपको इस वर्ष जो विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम दिवस की थीम है उसके बारे में बता दें तो इस वर्ष इसकी थीम है let's go the future together. यह है विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम दिवस 2019 की थीम है। तो इतना आपको इसके बारे में जरूर याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश का एकमात्र स्लेट उत्पादक जिला कौन सा है? दोस्तों इसका सही ऑप्शन है मंदसौर। मंदसौर देश का एकमात्र स्लेट उत्पादक जिला है। दोस्तों अब बात आई है Madhya Pradesh की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट इसके बारे में बता दें। दोस्तों प्राचीन काल में दसपुर के नाम से मंदसौर को जाना जाता था। शिवना नदी पर स्थित पशुपतिनाथ मंदिर यह विश्व प्रसिद्ध है। दोस्तों मंदसौर रावण की पत्नी मंदोदरी की जन्म स्थान भी माना जाता है। भारत में अफीम का सर्वाधिक उत्पादन मंदसौर में किया जाता है। गांधी सागर जलाशय, गांधी सागर अभ्यारण्य, हिंगल राज का किला और प्रदेश का एकमात्र उद्यानिकी विद्यालय भी यहीं पर बनाया गया है। दोस्तों आपको बता दें गांधी सागर बांध चंबल नदी पर बनाया गया है। इसका शिलान्यास पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 7 मार्च उन्नीस सौ चौवन को किया था। तो दोस्तों इतना आपको मंदसौर जिले के बारे में याद रखना है। Next question.
हाल ही में कौन सा भारतीय खिलाड़ी क्रिकेट वर्ल्ड कप से बाहर हुए हैं? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों शिखर धवन। हाल ही में Shikhar Dhawan cricket world cup से बाहर हुए हैं। दोस्तों इनको हाथ में चोट लग गई थी ऑस्ट्रेलिया मैच के दौरान, जिसके बाद इन्हें तीन दिन का रेस्ट दिया गया था और उसके बाद दोस्तों इनकी चोट ज्यादा गंभीर होने के कारण इन्हें भारतीय टीम से बाहर किया गया है और इनकी जगह ऋषभ पंत को टीम में जगह मिली है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वस्त्र उद्योग में Madhya Pradesh का देश में कौन सा स्थान है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है तीसरा। वस्त्र उद्योग में Madhya Pradesh का देश में तीसरा स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Madhya Pradesh में एल्कलाइट फैक्ट्री किस जिले में स्थित है? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों नीमच। नीमच जिले में एल्कलाइट फैक्ट्री स्थित है। दोस्तों अब बात आई है नीमच की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट नीमच के बारे में बता दें। दोस्तों नीमच उज्जैन संभाग का एक जिला है। 30 जून उन्नीस में नीमच जिला बनाया गया था। सीआरपीएफ की जन्म स्थली के रूप में जाना जाता है नीमच। भारत के आंखों के दान की राजधानी के रूप में भी नीमच को जाना जाता है। दोस्तों अफीम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। Government opium and alkaloid factory भी यहीं पर स्थित है। शहाबुद्दीन औलिया उर्स यहीं पर लगाया जाता है। तो दोस्तों इतना आपको नीमच के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Madhya Pradesh का सबसे छोटा अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है इंदौर। Madhya Pradesh के इंदौर में Madhya Pradesh का सबसे छोटा अभ्यारण्य स्थित है। दोस्तों इसका नाम क्या है आपको इसके बारे में बता दें, जिसका नाम है राला मंडल और इसका जो क्षेत्रफल है वह दो दशमलव तीन चार स्क्वायर किलोमीटर है। तो दोस्तों आपको इसके बारे में इतना जरूर याद रखना है। दोस्तों अब बात आई है इंदौर की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट इंदौर के बारे में बता दें। राज्य की व्यावसायिक राजधानी के नाम से मिनी मुंबई, इंद्रपुर, अहिल्याबाई नगरी और होलकर राज्य की राजधानी के नाम से इंदौर जिले को जाना जाता है। चंबल, शिप्रा और खान प्रमुख नदियां हैं इंदौर जिले में। दोस्तों लालबाग महल जो 19वीं शताब्दी में बनवाया गया था, यह भी इंदौर जिले में ही स्थित है। देश का एकमात्र शहर जहां आईआईएम 2003 के साथ आईआईटी 2008 भी है। दोस्तों आपको बता दें एमजीएम मेडिकल कॉलेज, राष्ट्रीय सोया अनुसंधान केंद्र, Madhya Pradesh लोक सेवा आयोग यहीं पर स्थित हैं।
गेहूँ अनुसंधान केंद्र, प्रदेश का एकमात्र dental college, readymade garment complex, crystal IT park, Devi Ahilyabai विश्वविद्यालय जो प्रदेश की सबसे बड़ी विश्वविद्यालय है, यह इंदौर जिले में ही स्थित है। दोस्तों आपको कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट बता दें तो Madhya Pradesh वित्त निगम का मुख्यालय मौसम वेधशाला, खेल हलचल पत्रिका प्रकाशन का स्थल भी इंदौर ही है। राज्य का एकमात्र नर्सिंग महाविद्यालय भी इंदौर जिले में ही स्थित है। राज्य का पहला हिंदी दैनिक नवजीवन इंदौर से ही उन्नीस सौ उनतालीस यानी 1939 में प्रकाशित किया गया था। भारत का पहला सोयाबीन वायदा बाजार और प्रथम जैविक खाद्य इकाई यहीं पर स्थित है। तो दोस्तों इतना आपको इंदौर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य को नदियों का मायका कहा जाता है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है Madhya Pradesh. Madhya Pradesh राज्य को नदियों का मायका कहा जाता है। दोस्तों आपको बता दें Madhya Pradesh की सबसे लंबी और भारत की पांचवी सबसे बड़ी नदी है नर्मदा नदी और इसे Madhya Pradesh की जीवन रेखा भी कहा जाता है। Madhya Pradesh की गंगा के नाम से बेतवा नदी को जाना जाता है। Madhya Pradesh की पाँच बड़ी नदियाँ हैं चंबल, नर्मदा, सोन, ताप्ती और बेतवा। इनके बारे में आपको ये इंपोर्टेंट फैक्ट हैं, आपको याद रखने हैं। दोस्तों अब बात आई है Madhya Pradesh की, तो आपको मैप में Madhya Pradesh के बारे में बता दें। मैप में ये जगह Madhya Pradesh को दर्शाती है। Madhya Pradesh की स्थापना 1 नवंबर 1956 में की गई थी। गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री हैं कमलनाथ और Madhya Pradesh की राजधानी है भोपाल। दोस्तों इतना आपको Madhya Pradesh के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा बाँध चंबल नदी पर नहीं बनाया गया है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है इंदिरा सागर बाँध। इंदिरा सागर बाँध चंबल नदी पर नहीं बनाया गया है, ये सही ऑप्शन है। बाकी ये तीनों बाँध गांधी सागर बाँध, जवाहर सागर बाँध और महाराणा प्रताप सागर बाँध चंबल नदी पर बनाए गए हैं। दोस्तों ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आपको इस, इस बाँध के बारे में भी बता दें तो इंदिरा सागर बाँध यह नर्मदा नदी पर बनाया गया है। दोस्तों इसके अलावा नर्मदा नदी पर ओमकारेश्वर बाँध और सरदार सरोवर बाँध भी बनाया गया है। सरदार सरोवर बाँध गुजरात के साथ बनाया गया है। तो दोस्तों इतना आपको इस इंपोर्टेंट क्वेश्चन के साथ याद रखने हैं।
हीरे के बाद सबसे कठोर खनिज कौन सा है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है कोरंडम। कोरंडम हीरे के बाद सबसे कठोर खनिज है। ये क्वेश्चन दोस्तों हाल ही के एग्जाम में पूछा गया है और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एमपी पुलिस के एग्जाम में भी यह क्वेश्चन पूछा जा चुका है। दोस्तों अब बात करते हैं प्रीवियस डे के क्वेश्चन की। तो कल का क्वेश्चन था, Madhya Pradesh का पहला पर्यावरण न्यायालय कहाँ स्थापित किया गया है? तो उसका सही ऑप्शन था भोपाल में। भोपाल में Madhya Pradesh का पहला पर्यावरण न्यायालय स्थापित किया गया था। दोस्तों अब बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ the day की। तो आज का क्वेश्चन है, जबलपुर शहर को Madhya Pradesh में क्या कहा जाता है? दोस्तों इसके साथ ही आप हमें और भी जो राजधानी दी हैं इनके बारे में भी बताना है, तो आपके आंसर का हम इंतजार। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और दोस्तों आपको मैंने कल भी बताया था और आज फिर बता रहा हूं, दोस्तों एमपी जो करंट अफेयर या फिर जीके के क्वेश्चन रहते हैं वो सिर्फ एमपी से नहीं पूछे जाते हैं, ओवरऑल india से नेशनल और इंटरनेशनल करंट अफेयर और जीके क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। तो इसलिए ये वीडियो मिक्स रहता है, तो आप ये वीडियो बहुत गौर से देखें क्योंकि जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहते हैं वो मैं इस वीडियो में कवर करता हूं। तो ये बस इतना ही। नमस्कार, have a nice day.